हैं। First important article, local job laws. जैसे देखो अलग अलग राज्यों की सरकारें अपने रेजिडेंट्स को जॉब्स में रिजर्वेशन देने के लिए जो कानून लेके आ रही हैं, उन कानूनों से कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चंस कौन कौन से इमर्ज होके आते हैं, ये सब डिस्कस किया जाता है इस आर्टिकल में। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। कंटेस्ट क्या है? कंटेस्ट ये है, हरियाणा की सरकार एक कानून लेके आई थी जिसके तहत प्राइवेट सेक्टर में 75% जॉब्स को रिजर्व किया गया था। उन जॉब्स को जिनमें सैलरी एक महीने में तीस हजार से कम है, उन जॉब्स को रिजर्व किया गया था। कानून में यह भी कहा गया था कि प्राइवेट फर्म्स को ऐसे सभी एम्प्लॉइज को एक डेजिग्नेटेड पोर्टल पर रजिस्टर भी करवाना होगा। हालांकि देखो कुछ एक्सेप्शंस भी दी गई थी, जैसे नए स्टार्टअप्स को, new information technology enabled services companies को यानी आईटीएस कंपनीज को, short term employment, farm labour, domestic work, promotions and transfer within state. तो ये सब एक्सेप्शंस थी। इन सब पर ये 75% रिजर्वेशन वाला जो कानून है वो लागू नहीं होता था। ये कानून देखो बना फरवरी 2021 में, लेकिन लागू हुआ 1 जनवरी 2022 से। अब क्या हुआ है? अब देखो ये हुआ है, हाईकोर्ट में ना इस कानून के अगेंस्ट एक पिटीशन फाइल की गई थी पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट में। तो पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट ने इस कानून पर अभी फिलहाल स्टे लगा दिया है, रोक लगा दी है। और पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट के इस फैसले के विरुद्ध हरियाणा की सरकार सुप्रीम कोर्ट में पहुंची है इस कानून पर लगे स्टे को हटवाने के लिए। तो राइटर कहते हैं देखो लॉजिकल क्वेश्चंस तो हैं ही इस कानून से संबंधित। लॉजिकल क्वेश्चंस जैसे कि जो एम्प्लॉयर है उसका कॉम्प्लायंस बढ़ जाएगा, उसे पोर्टल पर एम्प्लॉइज की डिटेल्स देनी पड़ेगी, डॉक्यूमेंटेशन मेंटेन करके रखनी पड़ेगी, मेरिट को कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, इससे अच्छा वो गुड़गांव के बजाय नोएडा में इन्वेस्ट कर लेगा। तो ये लॉजिकल क्वेश्चंस तो हैं ही, लेकिन इस आर्टिकल में राइटर ज्यादा फोकस करते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चंस पर। क्योंकि देखो इस प्रकार के कानून दूसरे राज्यों में भी बने हैं, जैसे आंध्र प्रदेश में, झारखंड में। आंध्र प्रदेश में जो कानून बना ना लोकल जॉब्स में रिजर्वेशन देने से संबंधित, उसको चैलेंज किया गया है आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट में। तो ये सुप्रीम कोर्ट पर डिपेंड करता है, या तो देखो सुप्रीम कोर्ट अलग-अलग हाई कोर्ट्स में इस प्रकार के जो मामले चल रहे हैं इंतजार करें कि पहले हाई कोर्ट इन मामलों पर वर्डिक्ट दे और बाद में हाई कोर्ट के फैसले के विरुद्ध सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन फाइल की जाती है, तब जाके सुप्रीम कोर्ट उन मामलों पर अपना वर्डिक्ट दे। या फिर एक चीज यह भी हो सकती है कि अभी से सुप्रीम कोर्ट इन सभी कानूनों से संबंधित जो केसेस हैं अपने पास बुलवा ले कि हम एक साथ ऐसे कानूनों पर जो कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चंस है ना उनको एड्रेस करेंगे। देखो इस पूरे इश्यू में ना तीन इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चंस इमर्ज होके आते हैं।
सबसे पहला क्वेश्चन, हमारे संविधान का जो आर्टिकल 19 सेक्शन 1 क्लास जी जो है वो ये गारंटी देता है किसी भी सिटीजन को कि वो कोई भी बिजनेस कर सकता है, कोई भी ट्रेड कर सकता है, मतलब कोई भी पैसा अपना सकता है अपना जीवन यापन चलाने के लिए। लेकिन कुछ एक्सेप्शंस जरूर हैं। देखो, अब किसी के पास एमबीबीएस की डिग्री नहीं है, वो बोले कि मुझे तो डॉक्टर बनना है, ये पॉसिबल नहीं है। सरकार कुछ क्वालिफिकेशन जरूर लगा सकती है कुछ फील्ड्स में जहां पे एक्सपर्टीज की आवश्यकता है। कुछ डोमेन्स ऐसे हैं जिनमें सरकार अपनी मोनोपोली रख सकती है, जैसे कि देखो रेलवेज हैं। अब कोई सिटीजन बोल दे कि मैं तो भैया रेलवे चलाऊंगा, तो सरकार मना कर सकती है। पब्लिक इंटरेस्ट में सरकार कई डोमेन्स में अपनी मोनोपोली एक्सरसाइज कर सकती है। समझ गए ना आप? मतलब ना सिर्फ ये फंडामेंटल राइट बल्कि कोई भी फंडामेंटल राइट एब्सोल्यूट नहीं है, एक्सेप्शंस हैं। जैसे इसी राइट में और एक्सेप्शंस की बात कीजिए, ऐसा नहीं कि कोई पर्सन सरकार को बोले जी मैं तो ड्रग्स बेचूंगा, मेरे लिए तो यही काम है, मैं तो किसी का मर्डर करूंगा, सुपारी लूंगा, मेरा तो यही काम है, ये सब नहीं हो सकता। जनरल पब्लिक के इंटरेस्ट में रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हैं। बट अब आप ध्यान से सुनिएगा, किसी प्राइवेट फर्म को, प्राइवेट कंपनी को फोर्स करना कि भैया आप 75% जो जॉब्स हैं वो लोकल लोगों को दो, ये देखो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन के अंतर्गत नहीं आता है। मतलब ये फंडामेंटल राइट का वायलेशन है। राइटर का कहना है ये पहला कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चन है। लोकल प्राइवेट फर्म्स को फोकस करना कि आप 75% आरक्षण दो जॉब्स में, ये रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन के अंतर्गत नहीं आता है, ऐसा सरकार नहीं कर सकती है, ऐसा सरकार कर रही है, मतलब ये आर्टिकल 19 का वायलेशन है। इसे थोड़ा सा और राइटर एक्सप्लेन करते हैं। देखो 2002 में ना सुप्रीम कोर्ट का एक वर्डिक्ट आया था TMA Pai foundation case में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था प्राइवेट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को ऑटोनॉमी है अपनी मैनेजमेंट अपने आप से चलाने की, अपना एडमिनिस्ट्रेशन खुद से चलाने की। उसके बाद 2005 में पीए इनामदार केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस जो सरकार से किसी प्रकार की कोई फाइनेंशियल एड नहीं प्राप्त करते हैं वहां पर आप रिजर्वेशन सिस्टम को इंप्लीमेंट नहीं कर सकते। यह सुप्रीम कोर्ट ने कहा था पीए इनामदार केस में, क्योंकि ये आर्टिकल 19 के अगेंस्ट हो जाता है। बट देखो सुप्रीम कोर्ट के इस जजमेंट के विरुद्ध ना 2005 में सरकार ने संविधान को अमेंड कर दिया था। सरकार ने यह प्रोविजन कर दिया था इवन वो प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस जो सरकार से किसी प्रकार की कोई फाइनेंशियल या फिर दूसरी एड नहीं प्राप्त करते हैं, वहां पे भी रिजर्वेशन सिस्टम लागू होगा। यह एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस की बात है, एससीज, एसटीज और ओबीसी को उन प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में भी रिजर्वेशन सिस्टम को इंप्लीमेंट करना होगा। लेकिन राइटर ये कहते हैं 2005 में सरकार ने जो कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड किया ना, वो एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के लिए था, वो जॉब्स के लिए नहीं था प्राइवेट सेक्टर में।
मतलब आज भी संविधान इस बात की इजाजत नहीं देता है कि आप प्राइवेट जॉब्स में किसी प्रकार का कोई रिजर्वेशन लागू करो। चलो ये तो पहला कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चन है। अब दूसरे कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चन की बात करते हैं। आप ये बताइए आर्टिकल 16 क्या है संविधान का? आर्टिकल 16 जो है संविधान का, वो पब्लिक एम्प्लॉयमेंट के मामले में इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटीज की बात करता है। सबको, देश के सभी सिटीजन्स को एम्प्लॉयमेंट के मामले में इक्वल अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। किसी भी नागरिक के साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता एम्प्लॉयमेंट के मामले में। किस आधार पर? धर्म के आधार पर। ये हिंदू धर्म का है या फिर मुस्लिम धर्म का है, सिख धर्म का है, धर्म के नाम पे कोई भेदभाव नहीं किया जा सकता। रेस के नाम पे, कास्ट के नाम पे, सेक्स के नाम पे, डिसेंट के नाम पे, प्लेस ऑफ बर्थ, रेजिडेंस, इन सभी पैरामीटर्स पर किसी भी नागरिक के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जा सकता। लेकिन ये अब ध्यान से पढ़िएगा, तीसरा जो सेक्शन है, पार्लियामेंट जो है वो कानून बना सकती है किसी स्टेट में या फिर यूटी में गवर्नमेंट जॉब्स के लिए रेजिडेंस की आवश्यकता से संबंधित पार्लियामेंट जो है कानून बना सकती है। ये देखो, किसी स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी के अंतर्गत पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में जॉब हासिल करने के लिए रेजिडेंस की रिक्वायरमेंट से संबंधित कानून जो है वो पार्लियामेंट के द्वारा बनाया जा सकता है। अब इस चीज को एनालाइज करते हैं राइटर। राइटर कहते हैं, पहली तो बात संविधान में साफ तौर पर लिखा हुआ है कि पार्लियामेंट कानून बना सकती है गवर्नमेंट जॉब्स के लिए। ये देखो, office under the government of, तो गवर्नमेंट जॉब्स के लिए पार्लियामेंट के द्वारा कानून बनाया जा सकता है। लेकिन हरियाणा सरकार ने जो कानून बनाया, मतलब हरियाणा असेंबली में जो कानून बना वो बना प्राइवेट जॉब्स के लिए। और दूसरी चीज भैया, इतना तो हमें भी समझ में आ रहा है यार, मतलब जो कानून बनाते हैं उनको नहीं समझ में आता कि पार्लियामेंट वो कानून बना सकती है, स्टेट असेंबली नहीं बना सकती। लेकिन हरियाणा की स्टेट असेंबली ने यह कानून बनाया तो साफ तौर पर सुप्रीम कोर्ट जो है वो इसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार देगी, इसमें डाउट ही नहीं है। पहले भी सुप्रीम कोर्ट इस प्रकार के कानूनों को अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दे चुकी है। जैसे 2002 में सुप्रीम कोर्ट ने एक वर्डिक्ट दिया था, राजस्थान का केस था। राजस्थान ने किसी जॉब में टीचर्स की जॉब्स थी तो पर्टिकुलर रीजन के जो एप्लीकेंट्स थे ना उनको प्रायोरिटी दी थी, तो सुप्रीम कोर्ट के अनुसार ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। उन्नीस सौ पचानवे में आंध्र प्रदेश में रूल्स आए थे और जो लोग जिन्होंने तेलुगु मीडियम में स्टडी की है ना उनको प्रायोरिटी दी जा रही थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दिया और कहा कि ये मेरिटोरियस जो कैंडिडेट्स हैं उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। अब बात करते हैं तीसरे क्वेश्चन की। तीसरा कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चन ये निकल के आता है उन्नीस सौ बानवे में जो इंदिरा साहनी का केस था ना, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर पे बोला था कि पब्लिक सर्विसेज में जो रिजर्वेशन है ना वो 50% से ज़्यादा नहीं हो सकता। एक्सेप्शन हो सकती है, जैसे तमिलनाडु में है, तमिलनाडु में 69% की रिजर्वेशन है, बट एक्सेप्शन जो हो ना वो रेयर केसेस में हो, जैसे दूर दराज के एरियाज में जो पॉपुलेशन रह रही है उनके लिए एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस होनी चाहिए, तभी इस 50% रिजर्वेशन की जो लिमिट है ना इसे तोड़ा जा सकता है। तेलंगाना, राजस्थान, महाराष्ट्र, हाल फिलहाल में इन सभी राज्यों ने 50% रिजर्वेशन की लिमिट को ब्रेक किया। महाराष्ट्र में आपको पता है मराठास को रिजर्वेशन दिया गया और 50% से ज़्यादा हो गया रिजर्वेशन, तो सुप्रीम कोर्ट ने इसे स्ट्राइक डाउन कर दिया और बोला सुप्रीम कोर्ट ने कि भैया 50% की लिमिट अगर क्रॉस होती है ना रिजर्वेशन में तो इक्वालिटी का जो ऑब्जेक्टिव है ना वो खत्म हो जाता है। 50% से ज़्यादा रिजर्वेशन अगर हो जाता है तो फिर तो हमारी सोसाइटी जो है वो कास्ट बेस्ड सोसाइटी हो जाएगी, इक्वालिटी कहाँ रहेगी, समझ रहे हो? ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा था जब सुप्रीम कोर्ट ने मराठास के लिए दिया गया रिजर्वेशन को स्ट्राइक डाउन किया था। हरियाणा का जो ये एक्ट है 75% वाला, ये देखो कास्ट रूल को तो फर्दर नहीं करता है, लेकिन ये हमारे देश में इक्वालिटी ऑफ सिटीजन्स के अगेंस्ट है, मतलब इक्वालिटी ऑफ ऑल सिटीजन्स का जो कंसेप्ट है ना उसके बेशक ये अगेंस्ट है। एक और चीज, ये सब जो केसेस थे ना महाराष्ट्र का, राजस्थान का, तेलंगाना का, ये सब देखो पहली तो बात एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के लिए थे, प्राइवेट सेक्टर में जॉब्स के लिए नहीं थे। हरियाणा का जो एक्ट है ये तो कतई इलॉजिकल है। लास्ट में राइटर ये भी बोलते हैं, देखो आज आप स्टेट के नाम पे दे रहे हो कि हाँ हरियाणा में जो प्राइवेट सेक्टर की जॉब्स हैं वहां पे 75% आरक्षण, कल को गुड़गांव वाले भी बोल दें, गुरुग्राम जो डिस्ट्रिक्ट है जहां पे हरियाणा में ज़्यादा जॉब्स हैं वो भी बोल दें कि हमारे डिस्ट्रिक्ट के लोगों को जॉब मिलनी चाहिए, फिर गुरुग्राम के अंदर कोई तहसील होगी वो भी बोल देंगे कि हमारी जॉब्स हमारे लिए ही आरक्षित रहे। ऐसे तो देश टूटता नहीं जाएगा, है ना? मतलब किस लेवल तक तोड़ोगे आप देश को? स्टेट के नाम पे तोड़ोगे, फिर जिले के लेवल पे तोड़ोगे, फिर तहसील के नाम पे लेके आओगे, फिर गांव के नाम पे लेके आओगे कि गांव के जॉब्स गांव में रहनी चाहिए। हमारा संविधान देखो एक नेशन की परिकल्पना करता है, एक ऐसा देश का निर्माण हम कर रहे हैं जिसमें सभी सिटीजन्स के पास इक्वल राइट्स हैं, वो कहीं भी मूव कर सकते हैं, ट्रैवल कर सकते हैं, वर्क कर सकते हैं। लेकिन हरियाणा की सरकार का ये जो कानून है ना, ये इनडायरेक्टली कुछ दूसरे राइट्स को भी प्रभावित करता है, जैसे राइट टू रिजाइड। अब देखो कोई दूसरे राज्य का व्यक्ति है, वो हरियाणा में आकर क्या करेगा जब उसे जॉब ही नहीं मिलेगी? 75% जॉब्स तो आपने लोकल लोगों के लिए आरक्षित कर दी, तो वो हरियाणा में कैसे रह सकेगा जब उसको जॉब ही नहीं मिलेगी?
तो कुछ दूसरे जो फंडामेंटल राइट्स हैं ना वो भी प्रभावित होते हैं इस कानून की वजह से। कुल मिला के बोलें तो कंपनीज को देखो कंप्लायंस कॉस्ट तो इंक्रीज होगा ही, इनकम में इनइक्वालिटी बढ़ेगी, ये सब चीजें तो होंगी ही, लेकिन संवैधानिक ढंग से अगर बात करें तो ये तो संविधान का जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसे ही चैलेंज करता है। सुप्रीम कोर्ट को ये परखना चाहिए, क्योंकि हमारे दे, दे, हमारे संविधान में प्रोविजन ये किया गया है we are union of states. ऐसा नहीं है कि हमारे देश में जो राज्य हैं वो इंडिपेंडेंट हैं और इंडिपेंडेंट राज्यों का ग्रुप है इंडिया। नहीं भैया, ऐसा नहीं है। हमारा जो देश है वो यूनियन ऑफ स्टेट्स है। तो इस प्रकार का 75% आरक्षण का जो प्रोविजन है वो संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर को चैलेंज करता है, इसे सुप्रीम कोर्ट को एग्जामिन करना चाहिए। अब देखो, अगर इस इशू के पक्ष में, यानी हरियाणा का जो कानून है इसके पक्ष में आपको पॉइंट्स देने हों, वैसे तो आप इसके पक्ष में पॉइंट दोगे नहीं, ऑल इंडिया सर्विसेज आपको ज्वाइन करनी है तो जाहिर तौर पर आप खिलाफत ही करोगे, लेकिन आंसर राइटिंग के लिए कुछ पॉइंट्स अगर आपको देने हों तो आप इस प्रकार के पॉइंट्स दे सकते हो। हरियाणा का जो कानून है ये लोकल यूथ को एम्पावर करने के लिए है, जॉब्स नहीं जनरेट हो रही हैं इनफ, और हरियाणा में अनएम्प्लॉयमेंट काफ़ी ज़्यादा है, इस वजह से ये कानून जो है वो गलत नहीं है। और पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर का भी इस्तेमाल करती हैं प्राइवेट कंपनीज, जैसे subsidised allotment of land, tax exemptions, तो उनको भी स्टेट के लेजिटिमेट कानून को मानना चाहिए, उसके साथ कंप्लाई करना चाहिए। तो इस प्रकार के कुछ कुछ जो पॉइंट्स हैं वो आप दे सकते हो, सिर्फ देने के लिए। वे फॉरवर्ड में इस कानून को जस्टिफाई मत कीजिएगा। चलते हैं अगले आर्टिकल की तरफ।